तो आज की इस वीडियो में मैं बिना बैंक को ऐड किए हुए Paytm में UPI I'd kaise banaye हैं प्रैक्टिकली मैं आपको करके दिखाने वाला हूं। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो इसके लिए दोस्तों सबसे पहले हम अपने Paytm अकाउंट में लॉगिन हो जाते हैं। तो लॉगिन होने के लिए हमें यहाँ पे अपने मोबाइल नंबर को एंटर कर देना है। इसके बाद में प्रोसीड सिक्योरली के ऊपर क्लिक कर देना है। इसके बाद में आपका जो Paytm है वो आपके मोबाइल नंबर से ऑटोमेटिकली ही वेरीफाई हो जाएगा। इसके बाद में दोस्तों आपके सामने bank account को ऐड करने की टैब आ जाती है। तो सिंपली हमें यहाँ पे स्किप कर देना है और आगे बढ़ जाना है। इसके बाद में Paytm का जो यूज़र इंटरफेस है, होम पेज, वो आपके सामने आ जाता है। अब दोस्तों जैसा कि आप यहाँ पे देख सकते हैं कि अभी मेरे यहाँ पे Paytm वॉलेट में कोई भी UPI I'd नहीं है। अगर UPI I'd होती तो वो हमें यहाँ पे देखने के लिए मिल जाती, जो कि Paytm के होम पेज पे आपको यहाँ पे देखने के लिए मिलती है। या फिर आप चाहे तो अपनी प्रोफाइल के आइकन है इसके ऊपर क्लिक करेंगे तब भी आपको नीचे यहाँ पे क्यूआर कोड के नीचे आपको अपनी UPI I'd यहाँ पे देखने के लिए मिल जाती है। अब दोस्तों मैं बिना बैंक को ऐड किए हुए UPI I'd को क्रिएट करने वाला हूं, तो इसके लिए वापस से हम सिंपली बैक आ जाते हैं। इसके बाद में आपको ऊपर ऊपर जो सर्च बार का ऑप्शन है इसके ऊपर जाना है और यहाँ पे टाइप करना है Paytm पेमेंट बैंक। मैं यहाँ पे टाइप कर देता हूँ। इतना करने के बाद में Paytm पेमेंट बैंक जो है वो हमारे सामने आ जाती है सर्विसेज के ऑप्शन में। तो मैंने इसके ऊपर क्लिक कर दिया है और यहाँ पे आ चुका है ओपन your saving account. इसके ऊपर हम क्लिक कर देते हैं और क्लिक करने के बाद में दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हैं कि ऑटो फिलअप कोड, तो हमारे यहाँ पे एक पासकोड को हमें यहाँ पे एंटर करना है। तो मैं यहाँ पे अपने पासकोड को एंटर कर देता हूँ। इसके बाद में आपको दोबारा से यहाँ पे कंफर्म करना है अपने पासकोड को। इसके बाद में आपको यहाँ पे ग्रैंड परमिशन देनी होगी अपनी लोकेशन की। सो ये मैंने यहाँ पे इसको परमिशन दे दी है। ये थोड़ा सा लोड लेगा और यहाँ पे आप देख सकते हैं कि I want to add a nominee now, I will do it later. So मैंने सेकंड वाले ऑप्शन को यहाँ पे क्लिक कर दिया है। नेक्स्ट यहाँ पे आपको कंसेंट करना है और प्रोसीड के ऊपर आपको क्लिक कर देना है। प्रोसीड के ऊपर क्लिक करने के बाद में हमें हमारी बेसिक इन्फॉर्मेशन को यहाँ पे फिलअप करना है। इस प्रोसेस को मिनी केवाईसी कहते हैं। सो इसके अंदर आप अपने Aadhaar card, PAN card, passport, voter ID, driving licence या फिर नरेगा जॉब कार्ड की बेसिक डिटेल को आपको यहाँ पे फिलअप करना है। नीचे आना है, यहाँ पे आपको कंसेंट करना है और एक्टिवेट my wallet के ऊपर क्लिक कर देना है। अब दोस्तों मैं आपको यहाँ पे एक बात क्लियर कर देता हूँ कि फ़िलहाल अभी Paytm की कोई भी केवाईसी नहीं कर सकते हैं, चाहे वो मिनी केवाईसी हो या फिर फुल केवाईसी, क्योंकि आरबीआई ने क्लियर रिस्ट्रिक्शन लगा रखा है। सो एक बार मैं यहाँ पे ट्राई करने वाला हूँ। तो दोस्तों मैंने यहाँ पे अपने आधार कार्ड को सिलेक्ट किया है। आधार कार्ड के नंबर को आपको ऊपर एंटर करना है। आधार कार्ड के अंदर जो नाम है आपका फुल नेम को यहाँ पे आपको एंटर करना है और कंसेंट करना है। एक्टिवेट my wallet के ऊपर क्लिक कर देना है। इसके बाद में आपके मोबाइल नंबर पे ओटीपी आएगा, उस ओटीपी को आपको यहाँ पे डाल करके कंफर्म कर देना है।
ओटीपी डालने के बाद में ये हमें वापस से केवाईसी वाले टैब पर ले आता है। सो दोस्तों एक बार मैं इस एप्लीकेशन को क्लोज़ कर देता हूँ और क्लोज़ करने के बाद मैं इसे दोबारा से Paytm एप्लीकेशन को ओपन करते हैं। ओपन करने के बाद में चेक करते हैं कि हमारी जो UPI I'd है वो बनी है या फिर नहीं। तो सिंपली मैं यहाँ पे स्क्रॉल डाउन करता हूँ। स्क्रॉल डाउन करने के बाद में जैसा कि आप यहाँ पे देख सकते हैं कि मेरी जो UPI I'd है वो यहाँ पे क्रिएट हो चुकी है। और दोस्तों मैंने यहाँ पे अभी कोई भी bank account को लिंक नहीं किया है, ऐड नहीं किया है। चलिए मैं आपको दिखा भी देता हूँ। तो इसके लिए मैं ले चलता हूँ आपको अपने प्रोफाइल वाले आइकन के ऊपर। मैं इसके ऊपर क्लिक कर देता हूँ। क्लिक करने के बाद में यहाँ पे आप देख सकते हैं कि मेरा जो मोबाइल नंबर है और UPI I'd आ चुकी है। और यहाँ पे आप देख सकते हैं कि कोई भी bank account लिंक नहीं है। यहाँ पे आप क्यूआर कोड भी देख सकते हैं, बिल्कुल खाली है। और यहाँ पे साफ साफ लिखा हुआ है लिंक bank account. नीचे जो पेमेंट सेटिंग का जो ऑप्शन है, मैं इसके ऊपर क्लिक करके आपको दिखा देता हूँ कि मैंने यहाँ पे कोई भी bank account को ऐड नहीं कर रखा है। सो यहाँ पे आप देख भी सकते हैं, यहाँ पे ये मुझे कह रहा है bank account को ऐड करने के लिए। और इसी के साथ में यहाँ पे मैंने कोई भी डेबिट कार्ड, क्रेडिट कार्ड को भी ऐड नहीं कर रखा हूँ, बिल्कुल ये फ्रेश अकाउंट है। सो दोस्तों यहाँ पे मैंने बिना बैंक को ऐड किए हुए ही UPI I'd को क्रिएट कर लिया है। अब दोस्तों ये ग्लिच चल रहा है या फिर कोई बग है ये तो मुझे मालूम नहीं है। और दोस्तों यहाँ पे मैंने अभी अपने वॉलेट को एक्टिवेट भी नहीं किया है। और ऐसी बहुत सारी वीडियोस हैं आपको जो यूट्यूब पे देखने के लिए मिल जाएंगे, जिसके अंदर हज़ारों ट्रिक्स बताई गई है कि आप ऐसा कीजिए वैसा कीजिए। मगर दोस्तों वहाँ पे वो बिल्कुल ही बेकार ट्रिक्स है, क्योंकि Paytm अभी नए यूज़र्स को अलाउ ही नहीं कर रहा है, उनकी केवाईसी को एक्सेप्ट कर ही नहीं रहा है, क्योंकि आरबीआई ने उन्हें मना कर रखा है नए कस्टमर को ऐड करने से। और यहाँ पे मैं आपको एक बात और बताना चाहूँगा कि मेरी जो UPI I'd है इससे अगर मैं ट्रांजेक्शन करना चाहूँगा तो नहीं होगी, क्योंकि मेरा जो वॉलेट है वो अभी इनएक्टिव है। अगर आपका वॉलेट एक्टिव होता है तभी हमारी UPI I'd भी एक्टिव होती है। तो ये थी आज की वीडियो जिसके अंदर मैंने आपको बिना बैंक को ऐड किए हुए ही UPI I'd को क्रिएट करके दिखाया है। सो दोस्तों अगर आपके साथ भी ऐसा ही हो रहा है तो कमेंट बॉक्स में आप हमें ज़रूर बताइएगा। इसके अलावा दोस्तों वीडियो आपको अच्छी लगती है तो वीडियो पे लाइक कर दीजिएगा। कहीं कुछ कोई दिक्कत आती है तो कमेंट बॉक्स में आप हमें कमेंट करके पूछ सकते हैं। अब दोस्तों जाते जाते आप सभी से रिक्वेस्ट भी है कि प्लीज़ चैनल पे नए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर दीजिएगा, बेल आइकन को दबाना बिल्कुल भी मत भूलिए, क्योंकि जब भी हमारे चैनल पे वीडियोस अपलोड होती है तो आपको उसकी नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल जाती है। ये थी आज की वीडियो, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।